हेलो स्टूडेंट्स, तो आज क्लास नाइन्थ के Biology पोर्शन में जो सेकंड चैप्टर है, फर्स्ट आपने the fundamental unit of life यानी सेल के बारे में स्टडी किया, सेकंड है टिश्यूज। तो अब टिश्यू के बारे में कुछ आप जाने, इसके पहले थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जानना है कहाँ से आ गया, और इसको जानने से पहले यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर को एक बार फिर से हम याद करते हैं। दोनों में जो बेसिक डिफरेंस था, तो कई डिफरेंस थे, लेकिन वो टिश्यू के रिगार्डिंग क्या डिफरेंस हम बताना चाह रहे हैं वो ध्यान दीजिए कि जैसे अगर यूनिसेलुलर है, सिंगल सेल है, उसको हम ऑर्गेनिज्म कहते हैं, अमीबा में एक सेल है, हम कहते हैं ऑर्गेनिज्म है। लेकिन अगर हमारी बॉडी की या अदर मल्टी सेलुलर किसी की एक सेल को अलग निकाल के रख दिया जाए, उसे हम ऑर्गेनिज्म क्यों नहीं कहते हैं? जैसे ये सिंगल सेल है हम, और ये किसी मल्टी सेलुलर की सेल है, ये एक सेल है यूनिसेलुलर की, इसको हम सेल तो कहते ही हैं, इसे हम ऑर्गेनिज्म भी कहते हैं। ऑर्गेनिज्म किसे कहते हैं? ऑर्गेनिज्म जिसमें लिविंग प्रॉपर्टी हो। लिविंग प्रॉपर्टी कैसे होगी? डिफरेंट टाइप के लाइफ प्रोसेस होते हैं। तो ये सिंगल सेल जो होती है यूनिसेलुलर में, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में जो सिंगल सेल होती है, that is capable to perform all the activities like any other organism. किसी ऑर्गेनिज्म में जो लाइफ प्रोसेस होते हैं, न्यूट्रिशन होता है, एक्सक्रीशन होता है, लोकोमोशन होता है, एनिमल है और प्लांट है तो मान लीजिए वो कहीं हो सकता है परमानेंट स्टेशनरी हो, फिक्स्ड प्लेस पर हो, लेकिन उसमें लिविंग करेक्टर दिखते हैं। जबकि मल्टी सेलुलर में क्या होता है, जनरली जो डेवलप्ड मल्टी सेलुलर हैं उनमें अलग सेल स्पेशलाइज्ड होती है, किसी पर्टिकुलर वर्क के लिए होती है, और यही नहीं कभी कभी कई सेल मिलके वर्क करती हैं। तो अगर बॉडी की एक सेल अलग हो जाएगी तो वो जिस वर्क के लिए होगी वो तो कर लेगी, लेकिन जो टोटल रिक्वायरमेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म है, ये मल्टी सेलुलर की एक सिंगल सेल जो ऑर्गेनिज्म की एक्टिविटीज हैं, जो करेक्टर ऑफ लाइफ है, उसको शो नहीं कर पाएगी, क्योंकि ये लिविंग करेक्टर शो करने के लिए अपने बहुत से रिक्वायरमेंट दूसरे सेल की हेल्प से ऑब्टेन करती है। लेकिन ये कैपेबल होती है, सारी रिक्वायरमेंट अपनी पूरी कर लेती है, सारी एक्टिविटीज कर लेती है, लेकिन ये किसी पर्टिकुलर कार्य को करती है और लिविंग प्रॉपर्टी शो करने के लिए ये अपने में फ्री नहीं है, दूसरों पर डिपेंड है, इसलिए उससे अलग हो जाने पर ये डेड हो जाती है। हमारी बॉडी से अलग होकर के हमारी सेल डेड हो जाएगी। क्यों डेड हो जाएगी? क्योंकि वो जो कोऑपरेशन उसको दूसरी सेल से मिलता था वो नहीं मिल पाएगा। तो मल्टी सेलुलर में जो सेल्स होती हैं वो सभी वर्क नहीं कर पाती हैं। तो मल्टी सेलुलर में होता क्या है, से सेल का ग्रुप होता है, बहुत सी सेल मिल करके किसी पर्टिकुलर वर्क को करती हैं।
सेल का ग्रुप होता है, ये सेल कई हो गई, लेकिन इससे सब सेल मिल करके क्या करेंगी, किसी पर्टिकुलर वर्क को परफॉर्म करती हैं। तो ये जो किसी वर्क के लिए सेल का यूनियन बना है, जो ग्रुप बना है, इसी को कहते हैं ये टिश्यू है। तो टिश्यू क्या हो गया? Group of cell which perform any specific function. Specific function को परफॉर्म करने के लिए सेल जो ग्रुप बनाती हैं उसी ग्रुप को हम टिश्यू कह देते हैं। अब बात ये आती है कि किसी पर्टिकुलर वर्क को करने के लिए सेल का शेप और साइज भी सेम होता है। जानते हैं भीख मांगने के लिए भी भेसा बनाना पड़ता है, ऐसा लोग कहते हैं हमारे यहाँ। तो जैसा वर्क करना होगा वैसी उसकी स्ट्रक्चर भी होगी, उसकी ओरिजिन भी सेम होगी। तो इसलिए कभी-कभी कहा जाता है कि tissue is the group of cells which have the similarity in their origin, structure and function, or you can say the group of those cells which are similar in their structure and function are called tissue. लेकिन कभी-कभी ये पूरी तरीके से डेफिनेशन फिट नहीं पड़ती है, इसलिए नहीं पड़ती है। कुछ ऐसे वर्क होते हैं, आगे जानेंगे, प्लांट टिश्यू में इसकी चर्चा करेंगे। कुछ ऐसे वर्क होते हैं जो सेम टाइप की सेल से पॉसिबल नहीं है। कई वर्क ऐसे हैं जो सेम टाइप की सेल ने ग्रुप बना लिया, वर्क कर लिया। कुछ ऐसे वर्क होते हैं वो सेम टाइप से नहीं हो पाता है, तो उसमें डिफरेंट टाइप की सेल्स आ जाती हैं। लेकिन जो हमने पहले बताया, इसका टिश्यू बनने का पर्पज क्या है, किसी पर्टिकुलर वर्क को परफॉर्म करना। अगर उस पर्टिकुलर वर्क को, स्पेसिफिक वर्क को करने के लिए डिफरेंट टाइप की सेल्स की ज़रूरत होगी, तो वहाँ पर डिफरेंट टाइप की सेल्स भी आ जाती हैं, जिसकी चर्चा भी आप आगे जानेंगे। इसीलिए हम शेप को इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे हैं कि इसको भी कहें कि स्ट्रक्चर भी सेम हो, साइज भी सेम हो, ये ज़रूरी नहीं है। तो इसीलिए हमने कहा टिश्यू को simply, what is tissue? Tissue is the group of cells which perform any specific work. किसी स्पेसिफिक वर्क को परफॉर्म करने के लिए सेल का जो ग्रुप बनता है उसे हम टिश्यू कहते हैं। चलिए, अब ये कैसे स्पेशलाइज्ड हुई, तो मल्टी से एक टर्म कभी-कभी इसी को दूसरे ढंग से कहा जाता है। What do mean by division of labour? Division of labour unicellular में देखें, एक सेल सभी वर्क करती थी, सभी वर्क करती थी, यानी अलग-अलग वर्क के लिए अलग-अलग जो जितने भी वर्क थे, जो लेबर करना था बॉडी में, उसको एक सेल ने कर दिया। लेकिन मल्टी सेलुलर में क्या हो गया, अलग-अलग वर्क के लिए अलग-अलग टाइप की सेल हैं, यानी वर्क का डिवीजन हुआ है, कार्य का बंटवारा हुआ है, इसी को कहते हैं डिवीजन of labour. तो टिश्यू का फॉर्मेशन वास्तव में डिवीजन of labour के लिए हुआ। सपोज एक और टर्म जानते हैं, आपने कह दिया कोई सेल है, ये डिवाइड हो गई, दो सेल बन गई, डिवीजन से ही सेल बनती है। आप जानते हैं new cells always originate from the pre existing cell, cell theory में पढ़े थे। जो सेल डिवाइड होती है इसे कहते हैं मदर सेल, जो बनती है इसे कहते हैं डॉटर सेल। अब ये मदर सेल हो गई, ये दोनों डॉटर सेल हो गई। अब जब ये सेल डेवलप होंगी जब इनकी ग्रोथ होगी। तो ऐसा भी हो सकता है दोनों सेम टाइप की हो, सेम साइज हो, सेम स्ट्रक्चर हो, सेम फंक्शन हो। ऐसा भी हो सकता है कि ये आगे चल करके इसकी शेप साइज दूसरी हो जाए और इसकी शेप साइज दूसरी हो जाए, ऐसा भी पॉसिबल है। तो अब ये कैसा होगा शेप, कैसी होगी साइज, कैसी होगी स्ट्रक्चर, ये डिपेंड करता है फ्यूचर में इसको वर्क कैसा करना है। तो उसी वर्क के अकॉर्डिंग, जैसे पढ़ाई के समय सब अलग-अलग विषय लेते हैं, चलिए हमको आपको डॉक्टर बनना है तो बायोलॉजी पढ़ लीजिए, इंजीनियर बनना है तो मैथ पढ़ते हैं, या जिस काम को करना उसी टाइप की ट्रेनिंग लेते हैं। फोर्थ में जाना है तो स्पेशल ट्रेनिंग लेकर के उसका अपना एक यूनिफॉर्म भी बनाना है, स्कूल का अलग यूनिफॉर्म है। ऐसे सेल भी जिस वर्क को करती है उसी के अकॉर्डिंग मॉडिफाइड हो जाती है, स्ट्रक्चर भी वैसी हो जाती है जिस जैसा वर्क करना होता है। तो किसी पर्टिकुलर वर्क के लिए सेल का जो ग्रो करने का तरीका है वो अलग हो सकता है। और यही एक न्यू बार्न सेल का डेवलप्ड सेल में कन्वर्ट होने का जो प्रोसेस है इसे कहते हैं सेल डिफरेंशिएशन। तो ये यहाँ से यहाँ ये प्रोसेस हो गया सेल डिफरेंशिएशन। तो सेल डिफरेंशिएशन क्या है? इमेच्योर सेल का, न्यू बॉर्न सेल का, अनडेवलप्ड सेल का मैच्योर सेल में या डेवलप्ड सेल में कन्वर्ट होने की प्रोसेस ही सेल डिफरेंशिएशन है। ये बायोलॉजिकल टर्म है, लेकिन अगर आप देखें सिंपली आप समझे तो हो क्या रहा है, ये इमेच्योर सेल मैच्योर सेल में कन्वर्ट हो रही है, इसके ग्रोथ होने की प्रोसेस। इसीलिए सेल डिफरेंशिएशन को सिंपल लैंग्वेज में इसे सेल मैच्योरेशन भी कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, सेल मैच्योरेशन। तो सेल मैच्योरेशन क्या है? सेल डिफरेंशिएशन है। क्या है? जो डिवीजन के बाद नियोनेट्स होती हैं, जो न्यू बार्न सेल हैं वो छोटी हैं, अनडेवलप्ड हैं, इमेच्योर हैं, उसके मैच्योर सेल में कन्वर्ट होने की, ग्रो करने की प्रोसेस को ही सेल डिफरेंशिएशन कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, कैसे डिफरेंशिएट होते समय तय हो जाता है इसको कैसे वर्क में पार्टिसिपेट करना है। चलिए ये बात हो गई। अब ये तो हो गया टिश्यू हो गया। अब Division of labour जो मल्टी सेलुलर हैं उनमें अलग-अलग टाइप के वर्क हैं, अलग टाइप के वर्क करने के लिए अलग-अलग सेल का ग्रुप पाया जाएगा, डिफरेंट टाइप के टिश्यूज पाए जाते हैं। अब कितने टाइप के टिश्यूज हैं इसकी चर्चा हम करेंगे, लेकिन उसके पहले अगर ये टिश्यू प्लांट में पाए जाते हैं तो उसे कहते हैं प्लांट टिश्यू, अगर एनिमल बॉडी में पाए जाते हैं तो कहते हैं एनिमल टिश्यू। जैसे हम अभी अपनी बॉडी में कहें तो मसल्स क्या है, एक टिश्यू है, ब्लड क्या है, एक टिश्यू है। ऐसे जितने भी पार्ट्स ऑफ बॉडी हैं, जितने भी आर्गन हैं, ये सब टिश्यू से बने, डिफरेंट टाइप के टिश्यू से बने हैं। अब हम इस लेवल पर करते हैं कि टिश्यू जान गए, सेल का ग्रुप जो पर्टिकुलर वर्क करता है टिश्यू है, और ये डिफरेंट टाइप के होने के बाद भी बेसिकली दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया। प्लांट बॉडी में पाया जाएगा प्लांट टिश्यू, एनिमल बॉडी में पाया जाएगा तो एनिमल टिश्यू कहेंगे। अब थोड़ा सा डिफरेंस जान लेते हैं। हमने पहले से यहाँ हाईलाइट इसलिए कर दिया कि जब तक कहते रहते हैं तो आप इसको देख करके कुछ डिफरेंस इसमें समझते रहें। तो यहाँ पर दिमाग में बात कुछ देर तक चलती रही, इसी को हम बारी बारी से कह रहे हैं कि अगर एनिमल और प्लांट सेल को कंपेयर करें तो प्लांट में जो टिश्यूज होते हैं वो कंपैरेटिवली ज़्यादातर डेड टिश्यूज होते हैं, यानी प्लांट में एनिमल टिश्यू की कंपैरिजन में डेड टिश्यू ज़्यादा पाए जाते हैं, और जबकि एनिमल में उल्टा कर दिए कम पाए जाते हैं। और यही नहीं, ये जो टिश्यूज हैं इनमें जो इनका वर्क है उसको मेंटेन करने के लिए ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड होती है एनिमल में, प्लांट में मेंटेनेंस के लिए ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड नहीं होती है। दूसरी चीज़ अभी बताएंगे कि प्लांट्स में जो टिश्यू हैं ये दो टाइप के होते हैं, एक मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, एक परमानेंट टिश्यू, और एनिमल में इस तरह का कोई डिवीजन नहीं होता है। अगर स्ट्रक्चर की कॉम्प्लेक्सिटी को लेके बताएं तो प्लांट टिश्यू जो होते हैं ये कंपैरेटिवली सिंपल होते हैं, जबकि एनिमल्स में जो टिश्यूज हैं वो कॉम्प्लेक्स होते हैं। यानी अगर स्ट्रक्चर के बेस पर देखें, सिंपल स्ट्रक्चर होती है प्लांट टिश्यू की, और एनिमल टिश्यू की स्ट्रक्चर जो होती है ये कॉम्प्लेक्स होती है। और दूसरा, जो इनकी एक्टिविटी में बहुत से वर्क भी डिफरेंस हैं, जो हैबिटेट में चेंज है, तो ऑर्गेनाइजेशन जो होता है प्लांट टिश्यू का, जनरली जानते हैं प्लांट मूव नहीं करते हैं, एक जगह पर रहते हैं, तो जो कहते हैं उनकी जो स्टेशनरी पोजीशन है, इसके लिए इन टिश्यूज का ऑर्गेनाइजेशन अलग टाइप का उसी अकॉर्डिंग बना है, जबकि एनिमल में ये अलग होता है। चलिए, अब चूंकि आपने जान लिया सिंपली प्लांट टिश्यू क्या है, टिश्यू दो टाइप के, प्लांट टिश्यू और एनिमल टिश्यू हो गए। प्लांट टिश्यू एनिमल टिश्यू में डिफरेंस क्या है। अब एनिमल टिश्यू और प्लांट टिश्यू की अलग से हमें चर्चा करनी है। उसमें सबसे पहले हम बात करते हैं प्लांट टिश्यू की। और प्लांट टिश्यू में आप जान ही लिए ऑलरेडी कि प्लांट में पाए जाने वाले टिश्यू को प्लांट टिश्यू कहते हैं। तो कितने टाइप के प्लांट्स में टिश्यू हैं, यानी टाइप ऑफ प्लांट टिश्यूज, इसकी हमें चर्चा करनी है। तो ये जो प्लांट टिश्यूज हैं ये डिफरेंट टाइप के भले हैं, लेकिन broadly you can divide the all tissues present in the plant in two groups, meristematic tissue first Meristematic tissue are meristem और सेकंड है परमानेंट टिश्यू। तो प्लांट्स में पाए जाने वाले टिश्यू यानी प्लांट टिश्यू दो टाइप के होते हैं, फर्स्ट मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और second permanent tissue. Meristematic tissue और परमानेंट टिश्यू को जानने से पहले आपको ये जानना है जो बेसिक डिफरेंस है। अभी हमने कहा कि ये सेल है, डिवाइड हो गई, दो सेल बन गई, इसका डेवलपमेंट अलग-अलग तरीके से होगा, ये डिफरेंशिएट हो गई, मैच्योर हो गई। अब मैच्योर होने के बाद दो रास्ता है, कुछ सेल जो होती है मैच्योर होकर के फिर डिवाइड होती हैं और कुछ सेल ऐसी होती है मैच्योर हो गई, जो काम करना है करेंगी लेकिन ये काम नहीं करेंगी, डिवाइड नहीं होंगी। तो जो सेल बनती हैं भविष्य में वो डिवाइड होंगी कि नहीं होंगी, इसको देखते हुए नाम रखा गया है मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट। तो बेसिक डिफरेंस, जो पहला डिफरेंस है, meristematic tissue is the group of those cells which are capable to divide, जिनमें डिविजिबिलिटी है, जिस टिश्यू की सेल्स में डिवीजन होता है उसी टिश्यू को मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कहते हैं। तो ग्रुप ऑफ दो cells which have the power of division, जिसकी सेल डिवाइड होती है उसे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कहते हैं, और जिसकी सेल में डिवीजन की पावर नहीं होती है उसे कहते हैं परमानेंट। अब परमानेंट क्यों कह दिया गया? परमानेंट वर्ड से परिचित होंगे, सुनने में आता है परमानेंट हो गया, यानी जैसा है वैसे ही रहना है, फिर बदलना हो, जहां पर अपनी पोजीशन एक मेंटेन रहे उसे कहते हैं परमानेंट, या कहते हैं स्टेबिलिटी जहां पर आ जाए। तो अब आते हैं स्टेबिलिटी के नाते इसको परमानेंट कहा गया, इसमें परमानेंसी आ गई, स्टेबिलिटी आ गई, और इसमें परमानेंसी नहीं है। तो परमानेंसी क्या है, किस चीज़ को लेकर के ये स्टेबल हो गई और इनमें चेंज हो रहा है, तो चेंज हमें स्पेशली रिगार्डिंग उसके शेप को लेकर के, साइज को लेकर के स्पेशली हमें फोकस करना है। तो ध्यान दीजिए, अभी हमने कहा था एक सेल से दो सेल बनने की प्रोसेस को आपने कह दिया डिवीजन या सेल डिवीजन। सेल डिवीजन हो गया। जब सेल डिवीजन हुआ, जो सेल बनी जिसको डाटर सेल भी कह सकते हैं, अब ये इसकी शेप और साइज कंटिन्यू चेंज हो रही है। चेंज काहे हो रही है? इसकी साइज बढ़ रही, इतनी बड़ी है। अब जैसे पहले सेल बन गई, ये बनी इतनी बड़ी हो गई, फिर और बड़ी हो गई, फिर और बड़ी हो गई, जितना बड़ी इसको होना है, जैसा शेप साइज बनना, जब वो जब तक उसका ग्रोथ चल रहा है, जब तक मैचुरेशन चल रहा है, जब तक डिफरेंशिएशन चल रहा है, अभी हमने एक वर्ड यूज किया था सेल डिफरेंशिएशन, और सेल मैचुरेशन, तो डिफरेंशिएशन चलता रहेगा, तो ये कंटिन्यू इसमें चेंज आ रहा है, जो इसकी शेप साइज है बदल रही है और डिफरेंशिएट हो जाएगी। तो अब एक लफड़ा और आ गया, ये जब मैच्योर हो गई, जब समय आ गया कब इसमें शेप साइज चेंज नहीं होना है, ग्रोथ कर लिया, तब पता लगा कि फिर डिवीजन हो गया। तो दो प्रोसेस, डबल डी याद कीजिए, first D for division, second D for differentiation. ये जो टू डी कॉन्सेप्ट है, डिवीजन एंड डिफरेंशिएशन, डिवीजन होने से छोटी यही सेल जो बड़ी थी छोटी सेल फॉर्म हो गई, इसका फॉर्म चेंज हो गया। और फिर डिफरेंशिएशन हो रहा है, कंटिन्यू इसकी साइज बढ़ रही है, हो सकता है शेप भी चेंज हो रहा हो। तो इसलिए डिवीजन और डिफरेंशिएशन से इनमें परमानेंसी नहीं आती। जब समय आता है कि भाई स्टेबिलिटी आ जाएगी, शेप साइज जो हो गया, कोई ये फंक्शन करने लगे इसी शेप साइज में, तब तक पता लगा दूसरा लफड़ा आ गया। तो इसीलिए कह रहे हैं टू डी फार्मूला, डिवीजन और डिफरेंशिएशन चलते रहने से इसमें स्टेबिलिटी नहीं आती। जबकि परमानेंट टिश्यू ऐसी सेल्स का ग्रुप है जिसमें डिवीजन नहीं होता है। अगर डिवीजन नहीं होगा तो क्या होगा, सपोज अब ये सेल मैच्योर डिवीजन से बनी, डिफरेंशिएशन हो गया, इसने जो शेप साइज ले लिया, अब वो शेप साइज परमानेंट है, उस शेप साइज का फॉर्मेशन जिस फंक्शन के लिए हो रहा है उसका वो फंक्शन हो रहा है, उसी फंक्शन को कर रही है, यानी इसके शेप को लेकर, साइज को लेकर, फंक्शन को लेकर के स्टेबिलिटी आ गई। इसीलिए आ गई क्योंकि इसको आगे डिवाइड नहीं होना है। तो आपने जान लिया इसको परमानेंट क्यों कहा, ये परमानेंट है। क्या परमानेंट है? इसमें चेंज नहीं आना है, शेप वही रहेगी, साइज वही रहेगी, फंक्शन वही रहेगा। फिर अब ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू आपको परमानेंट टिश्यू दोनों को डिवाइड करना है, सिंपल और परमानेंट, या शॉर्ट में हम कहें तो प्लांट टिश्यू को ही आप डिवाइड कर सकते हैं। इसकी चर्चा करनी है हमें सब। ये हो गया प्लांट टिश्यूज, दो टाइप के हो गए। फर्स्ट आपने कह दिया या ए कह दिया मेरिस्टेमेटिक, मेरिस्टेमेटिक, और सेकंड हो गया परमानेंट। परमानेंट। अब ये मेरिस्टेमेटिक में पोजीशन के बेस पर इसको तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक तो है एपिकल मेरिस्टम और दूसरा है लेटरल मेरिस्टम और तीसरा इंटरकैलरी मेरिस्टम। और परमानेंट में ये दो आपको जानना रहेगा, यहाँ पर तीन और यहाँ पर दो। एक को कहेंगे सिंपल Permanent tissue and second complex permanent tissue. Permanent में सिंपल परमानेंट और कॉम्प्लेक्स परमानेंट, ऐसे मेरिस्टेमेटिक में तीन टाइप के टिश्यू हैं on the basis of position specially. अब ये वीडियो लंबा हो जाएगा। अब मेरिस्टेम के इस पार्ट का और परमानेंट के इस पार्ट का डिस्क्रिप्शन आगे किया जाएगा। कम से कम जहां तक बताया गया इसको ध्यान से देखिए और समझिए। तब तक के लिए धन्यवाद।